Hi, today we are going to learn file organization. तो अगर आप देखें तो आपका DATABASE किस फॉर्मेट में होता है? टेबल फॉर्मेट में आपका एग्जिस्ट करता है। और इस टेबल फॉर्मेट DATABASE को आप डिस्क में स्टोर करते हैं। और जो डिस्क होता है, जो हमने लास्ट क्लास में देखा था, जो डिस्क होता है उसमें बहुत सारे ट्रैक होते हैं और ईच ट्रैक जो है वो कुछ ब्लॉक्स में डिवाइडेड होता है। और इन ब्लॉक्स में जो भी आपके ये ब्लॉक्स हैं, इसमें आपका जो FILE है वो स्टोर होता है। बट FILE इसमें स्टोर का मीनिंग क्या है कि इसका जो रिकॉर्ड्स हैं, तो रिकॉर्ड्स क्या होंगे? जैसे अगर मान लो ये आपका एक टेबल है जिसमें ए बी सी एट्रीब्यूट्स हैं, तो ये एक रिकॉर्ड हो जाएगा, सेकेंड उसका टबल सेकेंड रिकॉर्ड होगा। तो ये रिकॉर्ड ब्लॉक्स में स्टोर कैसे होते हैं वो हम FILE ORGANIZATION में देखेंगे। So a file is organized logically as a sequence of record and these records are mapped onto disk blocks. और इन FILE इन मेथड से और भी और मेथड हैं, बट मेनली हम ये मेथड की बात करेंगे। जैसे फर्स्ट मेथड है हीप FILE मेथड। इसके थ्रू हम जो है देखेंगे कैसे आपका रिकॉर्ड जो है ब्लॉक्स में स्टोर होता है। फिर सिक्वेंशियल FILE मेथड से देखेंगे, फिर इंडेक्स से देखेंगे, हैश से देखेंगे, फिर बी प्लस ट्री से देखेंगे। तो फर्स्ट मेथड आपका है हीप FILE और पाइल मेथड। इसमें क्या होगा कि जो आपके ब्लॉक्स हैं, मैंने ये जो आपका ट्रैक था इसको मैंने ऐसे हॉरिजॉन्टली कर लिया है, तो इसमें जो इंसर्शन होगा रिकॉर्ड का वो ऐसे होगा कि डायरेक्ट स्टैकिंग मेथड से होगा। स्टैकिंग मेथड मतलब जस्ट उसका आपको फर्स्ट रिकॉर्ड मिला, उसको आपने यहाँ पे डाल दिया, फिर सेकेंड रिकॉर्ड मिला आपने यहाँ कर दिया, फिर थर्ड रिकॉर्ड मिला आपने यहाँ कर दिया, फिर फोर्थ रिकॉर्ड मिला आपने यहाँ कर दिया। ठीक है, तो इस तरीके से स्टैकिंग मेथड से आपका इसमें रिकॉर्ड का इंसर्शन होता है, कोई ऑर्डर इसमें नहीं होता। जब भी आपको कोई डिलीट करना होगा इस रिकॉर्ड को, तो क्या होता है कि हर एक रिकॉर्ड में एक फील्ड होती है, तो फील्ड में जो है जीरो वन डिनोटेड होता है। तो हम ये मानते हैं कि डिलीशन अगर ट्रू है तो हम मानते हैं कि ये डिलीटेड है, तो जहाँ जहाँ वन है वो रिकॉर्ड डिलीटेड होते हैं, जो जीरो है वो रिकॉर्ड जो है डिलीटेड नहीं है। बट फिजिकली ये रिकॉर्ड एग्जिस्ट करते हैं और लॉजिकली हम कहते हैं कि हाँ ये डिलीट हो गए। बट अगर फिजिकली भी हमें डिलीट करना है तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं हीप मेथड में, गार्बेज कलेक्शन। तो गार्बेज कलेक्शन क्या करता है, जो ऑलरेडी डिलीटेड रिकॉर्ड्स हैं और फिजिकली एग्जिस्ट कर रहे हैं ब्लॉक में, हम उसको रिमूव कर देते हैं। और उससे क्या होगा कि जो डिलीटेड नहीं है वही रिकॉर्ड आपका ब्लॉक में एग्जिस्ट करेगा। और जब भी आपको डिस्क से मेमोरी में, आपका ये डिस्क है, डिस्क से मेमोरी में कोई डेटा ट्रांसफ़र करना है, एक्सचेंज करना है, तो वो किसके थ्रू होता है? ब्लॉक के थ्रू। इसलिए आपके वही रिकॉर्ड ब्लॉक में होने चाहिए जो आप यूज करना चाह रहे हैं। ठीक है, जो डिलीटेड है वो नहीं होंगे, अगर वो रहेंगे तो एफिशिएंसी जो है आपकी डिक्रीज होगी। बट हीप फाइल मेथड में प्रॉब्लम क्या है कि आपका ये सॉर्टेड नहीं है एक तो, और जो भी आपको रिकॉर्ड मिल रहा है आप उसको कर रहे हैं, तो इसमें searching is very difficult task. फिर नेक्स्ट मेथड है आपका sequential file method. Sequential file method में हम क्या करते हैं कि जो आपका रिकॉर्ड्स हैं, मान लो एक रोल नंबर है, फिर नेम है, ठीक है, फिर उसके मार्क्स हैं किसी स्टूडेंट के, तो पहले तो हम उसको सॉर्टेड फॉर्म में कर लेते हैं। हाँ, सिक्वेंशियल में आप एक और मेथड है कि आप उनको किसी की वैल्यूज पे, की वैल्यूज में जो है, जैसे इसमें हमारा की वैल्यू क्या है, रोल नंबर, मतलब प्राइमरी की की बात करते हैं, और उसके बेस पे हम जो है इसमें रिकॉर्ड स्टोर करते हैं। ठीक है, R zero, R one, R two, तो की वैल्यूज पे रिकॉर्ड स्टोर करते हैं। तो सिक्वेंशियल फाइल मेथड क्या है, records are stored in sequential order according the value of search key of each record. तो सर्च की एक्चुअली हम प्राइमरी की को लेते हैं, और जब भी हम सिक्वेंशियल ऑर्डर से हम इसमें स्टोर करते हैं तो हम एज्यूम करते हैं कि सॉर्टेड ऑर्डर में है। तो on the base of primary key ये सॉर्टेड है। तो for zero zero one marks है फिफ्टी एट, फिर नेक्स्ट आपका क्या आएगा zero zero two X Y Z name है, मार्क्स है नाइन्टी एट, ठीक है, फिर ऐसे जीरो जीरो थ्री आएगा। तो ऐसे सिक्वेंशियल ऑर्डर में जो है एक्स ए ए मार्क्स है नाइन्टी, तो जो प्राइमरी की के बेस पे हम इसे सॉर्ट कर लेंगे और इसी ऑर्डर में हम जो है ब्लॉक्स में स्टोर करते हैं। That is sequential file method. But इसमें प्रॉब्लम क्या है, मान लो आर जीरो जो है जीरो जीरो वन को स्टोर करता है, ये जीरो जीरो टू को, ये जीरो जीरो थ्री को, ठीक है, फिर आपका ये जीरो जीरो फोर को करता है, फिर ये ब्लॉक यहाँ फिनिश हो जा रहा है, फिर यहाँ से नेक्स्ट ब्लॉक स्टार्ट हो रहा है बी टू। तो जैसे ही कोई नया एलिमेंट आया, मान लो यहाँ पे आपने जीरो जीरो फाइव स्टोर कर रखा है ना, हम एज्यूम करते हैं, और नेक्स्ट आपको एक रिकॉर्ड आया जीरो जीरो फोर रोल नंबर का। अब आपको टेबल में तो इंसर्ट करना ईजी है, बट डिस्क में जब आप सिक्वेंशियल मेथड से आप इसे इंसर्ट करेंगे तो आप देखेंगे आपको जीरो जीरो थ्री और जीरो जीरो फाइव के बीच में इंसर्ट करना है, तो आपको क्या है शिफ्टिंग परफॉर्म करना पड़ेगा, और जब आप शिफ्टिंग परफॉर्म करेंगे तो वो काफी कॉस्टली हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, कि इसको हम लिंक लिस्ट फॉर्म में स्टोर करते हैं सिक्वेंशियल फ़ाइल को। तो वो हमें जो है थोड़ा सा एक एज प्रोवाइड करती है। इसमें हम पॉइंटर्स ले लेते हैं। और पॉइंटर्स क्या करता है कि जैसे ही आपका न्यू आइटम आया, ये इसको पॉइंट करेगा ज़ीरो ज़ीरो टू को, फिर ये पॉइंट करेगा ज़ीरो ज़ीरो थ्री को, ठीक है? फिर नेक्स्ट आपने ज़ीरो ज़ीरो फाइव ले रखा था, हमने ये अज्यूम में लिया तो ये ज़ीरो ज़ीरो फाइव को पॉइंट करेगा। पर जब रिकॉर्ड आप ज़ीरो ज़ीरो फोर का आएगा तो ये क्या करेगा, ये पॉइंटर यहाँ से हटा करके ये पॉइंट कर देगा ज़ीरो ज़ीरो फोर को। और ज़ीरो ज़ीरो फोर फिर पॉइंट करेगा किसको, ज़ीरो ज़ीरो फाइव को। और ज़ीरो ज़ीरो फाइव फिर नेक्स्ट आपका जो नेक्स्ट नल वैल्यू होगा उसको पॉइंट करेगा। तो इस तरीके से सिक्वेंशियल फ़ाइल मेथड से हम जो है रिकॉर्ड्स को ब्लॉक्स में स्टोर कर देते हैं। इसमें जो सर्चिंग मेथड क्या होता है कि पहले आप वो ब्लॉक सर्च करेंगे जिसमें आपको रिकॉर्ड फाइंड करना है, और क्योंकि ये सॉर्टेड ऑर्डर में है तो विद इन ब्लॉक आप बाइनरी सर्च यूज कर लेंगे ताकि इफेक्टिवली आप इसको सर्च कर सकें उस रिकॉर्ड को। So this is sequential method but it is also not more effective. तो इसको और बेटर बनाने के लिए हम इंडेक्स, हैश और B plus tree method use करते हैं। Thank you.